नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे। आज rimc से रिलेटेड एक महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन लाया हूँ। काफ़ी पेरेंट्स हमसे पूछ रहे हैं कि सर Bonafide का फॉर्मेट क्या होता है, स्कूल स्टडी सर्टिफिकेट का क्या फॉर्मेट रहता है। तो उस फॉर्मेट को मैं आज आप लोगों के साथ थोड़ा सा डिस्कस करूँगा, आपको दिखाऊंगा किस तरीके से फॉर्मेट स्कूल वाले आप लोगों को देते हैं। और बेसिकली ये स्कूल वालों की ड्यूटी है, जब आप स्कूल में जाएंगे तो जब आप उनसे स्कूल स्टडी सर्टिफिकेट डिमांड करेंगे तो वो उनका एक इस तरीके का Performa होगा और वो अकॉर्डिंगली आपको देंगे। तो वैसे ज़्यादा चिंता वाली बात नहीं, लेकिन फिर भी क्योंकि पेरेंट्स पूछ रहे हैं तो इसलिए एक मेरा कर्तव्य बनता है आप लोगों के साथ एक एक फॉर्मेट डिस्कस करने का। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, तो इसी तरीके से आपको स्कूल की तरफ से एक इसी तरीके का Performa मिलेगा, ठीक है। अभी मैं Defence Officers Academy की बात कर रहा हूँ। आपका जो भी स्कूल होगा, रिस्पेक्टिव स्कूल का नाम होगा, स्कूल का एड्रेस होगा, ठीक है। तो इसी तरीके से Defence Officers Academy, Indira Nagar colony, Vasant Vihar, Dehradun, Uttarakhand. Okay okay इस तरीके से कुछ रेफरेंस नंबर भी हो सकता है, वो डॉक्यूमेंट किससे रिगार्डिंग आप बच्चे को दे रहे हो वो अपना स्कूल का रहता है, कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। डेट जैसे for example fourth of March 2024, फिर इस तरीके से रहता है टू हुम सो एवर या to whom it may concern, ठीक है। तो यहाँ पर है this is certified that, मैंने अपना नाम लिखा हुआ है, यहाँ पर बच्चे का नाम आएगा। This is certified that Suraj Arya son of, यहाँ पर फादर्स नेम आएगा, resident of Indira Nagar Vasant Vihar Dehradun is a bonafide student of our school studying in class sixth, ठीक है। तो ये मैंने अपने बारे में मेंशन किया है। सपोज कि अगर मैं अभी क्लास सिक्स्थ में और मुझे rimc का exam देना है तो इस तरीके से ये फॉर्मेट रहने वाला है। This is certified that Suraj Arya son of Dinesh Prasad Arya resident of Indira Nagar colony Dehradun is a bonafide student of our school studying in class six. तो एक तो यहाँ पर ये समझ में आ गया कि बच्चा कौन सी क्लास में पढ़ रहा है, प्लस डेट ऑफ बर्थ भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, डेट ऑफ बर्थ के बारे में भी आप लोगों को इसमें मेंशन uh, करना है। तो basically according to our school records his और her date of birth is 17 February 2012 suppose, ठीक है। और इस, इस तरीके से वर्ड्स में भी 17 फरवरी 2012 इस तरीके से होगा। और फिर नीचे आएगी आपकी पासपोर्ट साइज फोटो। ऐसी फोटो मत खींच देना, ठीक है, वो स्कूल वाले लगाएंगे, स्कूल वालों को अपनी पासपोर्ट साइज फोटो देना, वो आ जाएगी। और यहाँ पर जो भी स्कूल की अथॉरिटी होगी, प्रिंसिपल होंगे, उनके साइन होंगे यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है। आप बोलेंगे सर आप ही, जैसे यहाँ पर मैंने अपने साइन कर दिए, और स्टैम्प, और इवन इसके नीचे भी साइन होंगे प्रिंसिपल के, और यहाँ पर उनकी जो भी मोहर होगी वो यहाँ पर स्पेसिफिकली वो डालेंगे। फोटो भी वेरीफाई हो चुकी है बच्चे की, बच्चे की डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ से स्कूल से वेरीफाई हो चुकी है, और बच्चे की बच्चा कौन सी क्लास में, ठीक है। तो ये ओरिजिनल स्कूल स्टडिंग सर्टिफिकेट जाता है rimc को। Okay, so this is the format. छोटा सा वीडियो था, I hope parents को समझ में आया होगा what is the format. I hope आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इसी तरीके की और इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, हिट द बेल आइकन और कमेंट करके ज़रूर बताना आपको आज का वीडियो कैसा लगा। That's all for today, bye bye, see you soon and जय हिंद।